Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 24 साइंस सब्जेक्ट की है, तेईस तारीख की है, सेवन्थ क्लास के बच्चों के लिए है, जिसमें हम digestion in grass eating animals वो पढ़ेंगे, ठीक है, कि जो ग्रा घास खाने वाले जंतु हैं उनके अंदर पाचन किस तरीके से होता है वो हम जानेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कोमल है बेटा, एक लड़की, एक स्टूडेंट है सेवन्थ क्लास की, was on a field visit to nearest animal farm, ठीक है, फार्म, यानी कि बेटा वो एक नियरेस्ट जो उसके पास में पशुशाला है जहाँ पर पशुओं का पालन होता है, वहाँ पर वो एक फील्ड विजिट के लिए जाती है, ठीक है। फील्ड विजिट क्या होता है, पढ़ाई से रिलेटेड किसी चीज़ की स्टडी के लिए हम कहीं पर जाते हैं तो। She saw she saw animal like buffaloes and cows were continuously chewing even they were taking rest, ठीक है। वो देख रही है कि जो एनिमल्स होते हैं वो क्या कर रहे हैं, जैसे गाय और भैंस, वो कंटिन्यूसली खाने को चबा रही हैं। कब? जब वो रेस्ट कर रहे हैं तब भी, जब तो वो खा भी नहीं रहे, बैठे बैठे क्या कर रहे हैं, चबा रहे हैं खाने को। तो ऐसा क्यों कर रहे हैं वो? She got surprised and next day she asked this from the teacher to explain during class. तो फिर वो क्या करती है, नेक्स्ट डे अपनी क्लास में जाती है, अपनी टीचर से इस बारे में पूछती है, ठीक है, उनकी कक्षा के दौरान कि ऐसा वो क्यों करते हैं। तो बेटा देखो ऐसा क्यों करते हैं। और अगर बेटा आपको मेरा समझाया हुआ पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करो। देखो फिर क्या बताती है टीचर, ग्रास ईटिंग जो एनिमल्स होते हैं जैसे कि buffaloes and cows quickly swallow the grass during eating and store it in a separate part of the stomach called rumen, ठीक है। जो ये सेपरेट पार्ट है बेटा, ये क्या कहलाता है, रूमेन कहलाता है, ठीक है। ये घास खाने वाले जितने भी एनिमल्स होते हैं, ग्रास ईटिंग एनिमल्स, उनके अंदर ये पाया जाता है, जैसे गाय, बफेलो, डियर, हिरन हो गया, ठीक है, घोड़े, हॉर्स हो गया, ये सब जो घास खाते हैं उन सभी के अंदर होता है ये, ठीक है। ये क्या करते हैं, जल्दी से भोजन को क्विकली, ठीक है, जल्दी से निगल लेते हैं। और कहाँ पर जाता है वो, वो स्टोर हो जाता है एक सेपरेट भाग में स्टमक के, जिसको हम रूमेन बोलते हैं, यहाँ पर वो स्टोर हो जाता है खाना। Here the food gets partially digested, यहाँ पर जो भोजन होता है वो आधा क्या होता है, पच जाता है आधा, ठीक है। और उस पचे हुए को क्या बोलते हैं, कड़ बोल देते हैं, हिंदी में उसको जुगाल बोल देते हैं, ठीक है। बट लेटर, परंतु बाद में क्या होता है, the curd return to the mouth in small lumps and animal chews it. लेकिन बाद में क्या होता है, जो वो कड़ होता है वो माउथ के अंदर आता है छोटे छोटे लम्प्स के रूप में, यानी कि टुकड़ों के रूप में, जिसका वो क्या करते हैं, आराम से बैठे बैठे पचाते रहते हैं उसको, ठीक है, जो ये जंतु होते हैं, और फिर उसको वापस से भेज देते हैं।
तो ये पूरे इसका प्रोसेस आपको पता चला कि वो बैठे बैठे क्यों जुगाल करते हैं। आप हमेशा आपने देखा होगा ऐसे बैठे बैठे या करते रहते हैं, तो वो इस कारण से करते हैं क्योंकि वो पहले तो भोजन को निगलते हैं फटाक से, ताकि क्यों, और वो ऐसा क्यों करते हैं बेटा, ये सोचो कि वो ऐसा करते क्यों होंगे, क्योंकि वो जो इधर उधर घास खाने वाले जंतु होते हैं उनको अपने शिकार का डर रहता है कि कहीं कोई पीछे से शिकार ना कर ले उनका, हिरन वगैरह हो गए, तो वो जल्दी से खाकर एक शांत और सुरक्षित जगह पर जाकर अपने भोजन का पाचन करते रहते हैं। ठीक है, अब बेटा देखो, the process of chewing partially digested cud by, by sending it to the mouth from the rumen is called rumination and these animals are called ruminants. अब बेटा जो ये प्रोसेस है जिसके द्वारा वो क्या करते हैं, उस पार्शियली डाइजेस्टेड फूड को क्या करते हैं, अपने माउथ में लेकर आते हैं और फिर उसका दोबारा से पाचन करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, रूमिनेशन। ठीक है, और जो एनिमल, एनिमल ऐसा करते हैं उनको क्या बोला जाता है, रूमिनेंट्स बोला जाता है उन एनिमल्स को। ठीक है, अब यहाँ पर बेटा देखो, the grass is rich in cellulose. अब हमें पता है जो ग्रास होती है उसके अंदर एक सेल्यूलोज पाया जाता है, जो कि क्या है, एक टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट, वो एक तरीके की कार्बोहाइड्रेट होती है, जैसे पौधों में और भी तरीके की स्टार्च वगैरह पाई जाती है, वो कार्बोहाइड्रेट है। ठीक है, तो सेल्यूलोज भी एक तरीके की कार्बोहाइड्रेट है जो घास में पाई जाती है। Ruminants have large sac like structure between the small intestine and large intestine. जो ये रूमिनेंट्स होते हैं, घास खाने वाले जंतु, उनके अंदर जो उनकी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है और जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है उनके बीच में एक लार्ज सैक होता है, एक थैली सी होती है, जिसको क्या बोला जाता है बेटा, जो उनके अंदर पाई जाती है। The cellulose of the food is digested here. जो ये सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है, हिंदी में इसको अंधनाल बोल देते हैं, ये यहाँ पर पाया जाता है। ठीक है, इसके अंदर कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो क्या करते हैं, इस सेल्यूलोज का पाचन करने में हेल्प करते हैं उनकी। तो the cellulose of the food is digested here by action of certain bacteria which are not present in the human, जो कि हमारे शरीर में नहीं पाए जाते वो बैक्टीरिया, वो यहाँ पर पाए जाते हैं इन एनिमल्स के अंदर। इसी वजह से ये घास खा लेते हैं और हम घास को नहीं खा सकते और ना ही पचा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो बूजो सरप्राइज होता है। नाउ वो कहता है कि अच्छा अब now I can understand why we can't digest cellulose like cattle do. तो अब मुझे समझ में आया कि जो ये कैटल होते, कैटल होते मवेशी जो घास खाते हैं या इधर उधर घूमने वाले जंतु होते हैं, ठीक है, तो ये किस तरीके से अपने भोजन में जो प्रेजेंट होती है सेल्यूलोज उसको पचाते हैं और हम नहीं पचा सकते क्योंकि हमारे अंदर वो पाया नहीं जाता। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। What is rumen? तो रूमेन क्या होता है बेटा, तो आप यहाँ पर लिखोगे रूमेन क्या है, a part of stomach where, आप यहाँ से भी लिख सकते हो। रूमेन क्या होता है कि rumen is the part of stomach where the food, यहाँ पर दिख नहीं रहा होगा, where the food gets partially digested, ठीक है, यहाँ पर जो है भोजन का आंशिक पाचन होता है, and known as curd, called as, और वो पचा हुआ भोजन क्या कहलाता है, कर्ड कहलाता है, ठीक है, ये रुमेन के अंदर होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, write three example of ruminants, जो कि इस तरीके से अपने भोजन का पाचन करते वो काउ, बफेलो, ठीक है, और कौन कौन हो गए बेटा, डियर, हिरन हो गया, ठीक है, हॉर्स, ये सारे क्या घास खाने वाले हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो बेटा, why humans can not digest cellulose, तो जो ह्यूमंस होते हैं वो सेल्यूलोज को क्यों डाइजेस्ट नहीं कर सकते, तो आप क्या लिखोगे कि बिकॉज दी, आप यहाँ पर लिखोगे because the bacteria, one minute, because the bacteria which digest cellulose easily are not present in the human, ठीक है, यानी कि हमारे अंदर प्रेजेंट नहीं होते, दैट्स वाई, इसलिए we can not digest cellulose, ठीक है, इसलिए हम सेल्यूलोज को डाइजेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे अंदर वो बैक्टीरियाज प्रेजेंट नहीं होते जो इसका पाचन करते हैं। ओके, अब देखो बेटा, the grass in rich is rich in, तो ग्रास किस में रिच होती है, उसके अंदर सेल्यूलोज पाया जाता है, ठीक है, एल ओ एस ई। और ये किस त-, क्या होता है, ए टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट होती है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, यहाँ से भी स्पेलिंग देख सकते हो। The animals which can not do rumination are called, अब जो रूमिनेंट मतलब रूमिनेशन करते हैं उनको क्या बोला जाता है, रूमिनेंट्स, क्या बोला जाता है, रूमिनेंट्स उनको बोला जाता है, ठीक है। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो बेटा कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, और अगर आपको समझ आई हो, पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। इस वीडियो में इतना ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.